एक स्क्रॉल करो आपको सामने आएगा भूपेंद्र जोगी। मैंने खट्टी टॉफी खाई है।
वोट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, हमारा राइट है ये।
मेरा मौलिक अधिकार है वोट देना,
क्योंकि इस आज़ादी के लिए, इस वोट डालने के लिए लड़े हैं।
पॉलिटिशियंस बहुत ज़्यादा करप्टेड है।
असल ज़िंदगी में नहा के नहीं आते हैं, पर उनको हाइजीन से बहुत फ़र्क पड़ता है।
बेसिक जो नीड है हमारी एजुकेशन।
लोगों को डिग्री तो मिल जाती है, पर उसके बाद में प्लेसमेंट्स के लिए इशू होते हैं।
Corruption is the most priority for me.
So we should get paid internships, we should get paid jobs.
Government won't know what's happening. You have to take a step.
Cleanliness and corruption.
Reservation category भी हटनी चाहिए।
जो रिजर्वेशन है उसमें अमेंडमेंट होना चाहिए।
जो डिजर्विंग कैंडिडेट्स होते हैं उन्हें उतनी अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पाती है।
तो अब रिजर्वेशन की ज़रूरत नहीं है भारत में।
जो अभी भी अंडर डेवलप्ड है उन्हें इनका फ़ायदा नहीं मिलता, और जो एक्चुअली में डेवलप्ड है वो इसका मिसयूज़ कर रहे हैं।
Caste system and the dowry system, everything is going on.
Because we want to feel included, we want to feel integrated as a part of a country.
एक बार ग्राउंड में उतर के जाके देखना चाहिए एक्चुअल में चल क्या रहा है।
हिंदी माँ है, उर्दू, तमिल मौसी है।
स्पष्ट हिंदी में आपसे वार्ता करेगा पर हस्ताक्षर अंग्रेजी में कर देगा।
बट हम इंग्लिश के पीछे क्यों पागल हुए जा रहे हैं? चाइना तो नहीं इंग्लिश पढ़ाती है अपने बच्चों को।
अरे यार तो मारवाड़ी बोले रही हो, मतलब इसको क्या ही आता होगा।
इंग्लिश सीख लो ठीक है, मगर हम इंग्लिश के पीछे मरे क्यों जा रहे हैं?
पहली बार मेरी माँ ने मुझे बुलाया तो उस भाषा को मैं कैसे छोड़ सकता हूँ?
So I expect from my government that India becomes a developed country as soon as possible.
जिसकी जो भाषा है उसको उस भाषा में रहने दिया जाए।
अपनी जीडीपी इंक्रीज हो जाए।
भोर उठो माता पिता शीश नवाओ, आज उठता है कि भोर उठो फोन खोलो, लॉक पे अपना अंगूठा नवाओ।
ये विमेन जितनी मल्टीटास्किंग है मेल नहीं हो सकते, और ये फैक्ट है।
In the end I would say that एक औरत ही औरत का दर्द समझ पाती है।
Because you can't ask a fish to climb a tree and expect her to actually do it. तो हिस्ट्री में देखें तो रजिया सुल्तान को जब गद्दी मिली थी तो उन्हें भी बहुत बार क्वेश्चन किया गया।
पब्लिक एरियाज है उसको क्लीन रखें।
नमस्कार, मैं मनिका जैन स्वागत करती हूँ आप सभी का punjab kesari राजस्थान पे। युवाओं का कहना हमेशा सही माना जाता है, तो आज हम आ गए हैं Amity University राजस्थान में, जहाँ पे हम जानेंगे युवाओं का उनका क्या कहना है आने वाली गवर्नमेंट के लिए और क्या क्या चेंजेस चाहते हैं सरकार से। तो यहाँ पे कितने लोग हैं जो अपना फर्स्ट वोट कास्ट कर रहे हैं? Are you all guys excited और नर्वस? क्यों? आप बताएं सर।
क्योंकि हम अपना अधिकार का यूज करने वाले हैं फर्स्ट टाइम, तो
अच्छा, वो अधिकार में कौन कौन सी मांगे हैं जो आप सरकार से चाहते हैं?
बेसिक जो नीड है हमारी एजुकेशन, बस वो ठीक हो जाए ना, फिर सारी चीज़ ठीक ही हो जाते हैं।
फर्स्ट वोट जिस जिसका भी है तो वो चाहता होगा कि मैं चाहता हूँ मेरी चीज़ें इस तरह से चलनी चाहिए या मेरी चीज़ें इस तरह से चलनी चाहिए। कोई अपने डेवलपमेंट में चाहता है, एजुकेशन सिस्टम में डेवलपमेंट हो। लड़कियाँ तो चाहती है कि फैशन में डेवलपमेंट होना चाहिए, क्योंकि राजस्थान में जितने फैशन कॉलेजेस नहीं हैं वो इम्प्लीमेंट होना चाहते हैं, कोई ना कोई सब जने ही चाहते हैं। ठीक है, तो कौन कौन यहाँ पे सीएम बनने के लिए उत्सुक है कि आने वाले टाइम पे मैं सीएम बनना चाहता हूँ?
कितने लोग हैं?
एक्साइटेड तो नहीं है बट जैसे अपॉर्चुनिटी मिले तो of course I grab I grab that.
Okay ठीक है, तो आपको दो दिन के लिए सीएम बना दिया है हमने, तो आपकी दो प्रायोरिटीज़ क्या रहेंगी जिन पे आप वर्क ऑन करना चाहेंगी?
सी मेरा जितना पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है, मैंने जितना न्यूज़ वगैरह में देखा है, I am biased कि पॉलिटिशियंस बहुत ज़्यादा करप्टेड है, तो मेरी first priority as a student education रहेगी, but corruption is the most priority for me, तो मैं वो एलिमिनेट करना चाहूँगी। प्लस uh, अगर राजस्थान का सीएम मुझे बना दिया जाए तो as compare to other states यहाँ पे क्लीनलीनेस का काफ़ी प्रॉब्लम रहता है, तो मैं उसको भी काफ़ी सुधारना चाहूँगी। I would say कि राजस्थान में जैसे करप्शन की वजह से ही मेरा तो काफ़ी बायस्ड ओपिनियंस रहते हैं करप्शन के लिए, तो उसी की वजह से हमारे काफ़ी क्लीनलीनेस का दिक्कत आता है, जिसकी वजह से काफ़ी सारी चीज़ें जाती है, जैसे टूरिज़्म, ये सब काफ़ी कम हो जाता है। But I would say yes, cleanliness and corruption.
Okay अच्छा, आपको दो दिन के लिए हमने सीएम बना दिया तो आप क्या क्या राज्य में बदलाव करेंगे?
मैं एजुकेशन सिस्टम को डेवलप करना चाहूँगी और एजुकेशन एजुकेशनली लाइक मतलब प्लेसमेंट, हम लोगों को डिग्री तो मिल जाती है पर उसके बाद में प्लेसमेंट्स के लिए इशू होते हैं सीट्स का या तो
किस तरीके से? ओके, आपकी डिमांड है एम्प्लॉयमेंट। ओके, तो एम्प्लॉयमेंट की डिमांड किस किस की आज अपना डिग्री ख़त्म होने के बाद यहाँ पे? सबकी? ठीक है।
It's like हम अभी जैसे we are law students, so हम फाइव ईयर का कोर्स करते हैं, तो इस टाइम पे भी we need like अगर हमें इतना एक्सपीरियंस हो गया so we should get paid internships, we should get paid jobs, we need to wait for five years to get a proper like practice and then to get job jobs.
Okay, you people think that government को हमारे साथ में रहकर हमारी इन एम्प्लॉयमेंट वाली समस्याओं को दूर करना चाहिए। सही यस और नो? यस, ठीक है। ठीक है, आप लोगों कितनों को लगता है कि आपका वोट देना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप सब लोग ऑलमोस्ट पहली बार वोट दे रहे हैं, तो क्यों लगता है कि आपका फर्स्ट वोट बहुत ज़रूरी है? Ma'am, your good name?
Manya Gupta.
Okay,
Vote is very important, हमारा राइट है ये, and selecting the government, the right government for us is genuinely important, क्योंकि वो हमें रूल करेगी, वो हमारे सारे स्ट्रेटाज क्लियर करेगी, they will give us the policies and everything, तो vote is obviously important for me.
सबका राइट होता है तो इसलिए ज़रूरी होता है वोट देना।
मेरा वोट देना इसलिए ज़रूरी है कि सबसे पहले मेरा मौलिक अधिकार है वोट देना, और शायद भारत की सत्ता बनाने के अंदर मेरा भी एक वोट काउंट होगा। तीसरी चीज़ ये लगती है कि जिस पार्टी को मैं पसंद करता हूँ वो हो सकता है कि एक वोट से हारती रह जाए और मेरे वोट से जीत जाए।
वोट देना मेरे लिए इसलिए ज़रूरी है मुझे क्योंकि इस आज़ादी के लिए, इस वोट डालने के लिए लड़े हैं, बहुत सारे लोगों ने लड़े हैं। आज मैं रिसेंटली परसों मैं जलियांवाला बाग में था तो मैं वो दृश्य देख के आया हूँ कि जो एक वोट के लिए, एक मौलिक अधिकार के लिए जो लड़ा गया लोगों के द्वारा, तो देना तो ज़रूरी है और दीजिए ही।
Vote cast करना is the first step towards making that change for yourself, because if you're going to sit here and criticize the government, the government won't know what's happening.
Exactly ma'am,
You have to take a step.
Youth have to take the step to fulfill their needs and requirement. Are you all guys ready for that? 25th of November के लिए कौन-कौन एक्साइटेड है? छुट्टी के लिए या फिर वोट कास्ट करने के लिए? <laughs> ठीक है।
ज़रूरी तो है ही, क्योंकि हमारे वोट से मतलब एक तो खुद को भी होता है कि हमने वोट दिया है, तो वो जो पार्टी जो जीतेगी हमें भी होगा कि हाँ हमने इन्हीं को वोट दिया था, वो जीते हैं। और दूसरी बात, हो सकता है जैसे आकाश ने बोला कि हमारे वोट से पार्टी जीत जाए, और एक एक करके ही सबके वोट काउंट होते तो उसमें हमारा भी ऐड होगा, और कोई और भी यही सोच रहा होगा कि हमारा वोट देना ज़रूरी है, तो ऐसे ही सबके वोट बढ़ते हैं।
यहाँ पे कितने लोग अपना वोट कास्ट पर्सनालिटी को देख के करते हैं या फिर उनके कामों को देख के करते हैं? काम। पहले काम आते हैं, पहले पर्सनालिटी आती है। Okay, your good name ma'am?
Shikha Sharma.
क्यों आपको ऐसा क्यों लगता है कि पहले काम आता है फिर पर्सनालिटी आती है?
काम आता है इसलिए, जैसे मेरी फैमिली थी, पहले एक कांग्रेस को ही वोट देती आती थी सत्तर साल से, दादाजी तो आज भी देते हैं, बट जब मोदी जी जीते 2014 में, काम देखा पापा लोगों ने और वो इस बार शिफ्ट हो गए क्योंकि उन्हें चेंज दिखा, वरना हमारे परिवार में तो सत्तर साल से एक ही को दिया जा रहा है और इस बार भी हम उसी को देते, और जैसे हमें चेंज दिखा तो हमें चेंज लगा।
अच्छा, तो आपको, आपको लगता है कि आपका जो पॉलिटिकल वोट है जो आप कास्ट करेंगी वो आपकी मदर या फादर से इन्फ्लुएंस्ड है?
नहीं, मुझे नहीं लगता, क्योंकि मैं सबके ओपिनियन सुनती हूँ और मेरे पापा और मेरी तो बिल्कुल नहीं मिलती।
ओके, तो आपको लगता है कि my vote is my right, no one else can take it away from me. ठीक है। अच्छा, आप किसको देख के अपना वोट कास्ट करती हैं? Ma'am, your good name?
Vartika Chandra.
Okay, आप पर्सनालिटी देखती हैं या फिर उनके कामों को देख के अपना वोट कास्ट करती हैं?
अ, पहले मैं काम देखती हूँ, मतलब काम इज़ इम्पोर्टेंट क्योंकि अ, बस
हम्म। हाँ, क्योंकि हमारी मैम भी हमें काम देख के ही मार्क्स देती है, वरना कोई हमारी शक्ल देख के नहीं देता। कोई फेवरेट स्टूडेंट होता है उसी को मिलता है। एग्जैक्टली। ठीक है, बोलो।
बिल्कुल, जैसे जैसे आप काम करते हैं आप लोगों के फेवरेट बन जाते हैं और वो फेवरेट आपकी पर्सनालिटी बन जाती है।
ठीक है, ऐसी कोई है आप जिसको एडमायर करते हैं पॉलिटिकल व्यू के अंदर या पॉलिटिकल पार्टी में कि आ, या मैं इस पर्सनालिटी को पर्सनली एडमायर करती हूँ?
मेरी मम्मी।
Oh, how that's nice. How?
अ, मेरी मम्मी एमएलए हैं यूपी में।
Okay, that's the great thing. Okay, कौन कौन और है जो इस पे अपना ओपिनियन देना चाहता है कि
मेरा ओपिनियन एक्चुअली ये है कि पर्सनालिटी तो होनी ही चाहिए मैम, क्योंकि जिसको हम वोट देंगे, जिसको हम लीडर चुनेंगे, वो सिर्फ हमारे लिए लीडर नहीं है।
वो हमारी वाइब को मैच करना चाहिए?
वो मैम एक्चुअली मैम वाइब तो मैच करेगी ना मैम, अगर वोट दे रहे हैं हम पसंद करें।
तो मैम वो एज ए लीडर हम जिसको चुन रहे हैं वो सिर्फ हमारा लीडर नहीं है मैम, वो एज ए कंट्री का लीडर है और एज ए स्टेट।
ठीक है, तो आप उस लीडर के अंदर क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स देखते हैं कि वो लीडर एक मेरा हो सकता है कि मैं उसको वोट कास्ट कर सकता हूँ?
कोई भी पार्टी या कोई भी लीडर को हम चुनते हैं तो मैम सबसे पहले हम उसमें क्या देखते हैं कि मैम उसकी स्पीकिंग स्किल्स कैसी है, वो लोगों को कैसे समझा रहा है, वो लोगों को बता कैसे रहा है कि उसके कितनी।
उसकी कन्विंस पावर कितनी स्ट्रांग है जो हमारे तक उसकी बात पहुँच पा रही है।
यस मैम, तो मैम यही था कि जिसको भी आप वोट दे रहे हो, जिसको भी आप चुनना चाह रहे हो, जिसको भी आप बताना चाह रहे हो कि हाँ भाई ये बनना चाहिए, तो वो क्यों बनना चाहिए, क्योंकि ये हमें बता पा रहा है कि हमें क्या चाहिए। ऐसे तो मैम हम आज़ाद हुए सेवेंटी फाइव ईयर्स हो गए हैं और सबको मैम सुनते ही आ रहे हैं, सारे लीडर्स को हम चुनते ही आ रहे हैं, लेकिन मैम हम भी तो ये चाहते हैं, चेंजेस चाहते हैं।
अब हम चेंजेस चाहते हैं इस पाँच सालों के अंदर।
Yes ma'am.
ठीक है, तो यहाँ पे सब लोग बहुत एक्साइटेड है अपने अपने वोट्स को लेके। ठीक है, तो फाइव इयर्स ड्रीम क्या है आपका जो आप भारत सरकार से मांग करते हैं या फिर अपने भारत को कहाँ पे देखना चाहते हैं?
Uh, मैं फर्स्ट ऑफ ऑल एजुकेशन चाहती हूँ कि वो बेटर हो और एजुकेशन हम लोग अगर अपना कोर्स कंप्लीट कर रहे हैं कुछ साल में तो हमें एम्प्लॉयमेंट भी उस हिसाब से मिले।
ठीक है,
और और रिजर्वेशन कैटेगरी भी हटनी चाहिए क्योंकि ऑब्वियसली उसकी वजह से जो डिज़र्विंग कैंडिडेट्स होते हैं उन्हें उतनी अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पाती है जितनी उन्हें मिलनी चाहिए, स्पेशली एजुकेशन में ही। जनरल कैंडिडेट्स के लिए कट ऑफ अलग जाती है और बाकी S T S C O B C के लिए कट ऑफ अलग जाती है। उस वजह से बहुत सारे सुसाइड भी अटेम्प्ट्स होते हैं जो नहीं होने चाहिए।
नहीं होना चाहिए, यूथ के बहुत सारे।
हाँ जी।
अच्छा, यहाँ पे कौन कौन लोग हैं जो अपनी रिजर्वेशन कैटेगरी को बिल्कुल हटाना चाहते हैं, अमेंडमेंट करना चाहते हैं? ऑलमोस्ट सभी। अच्छा, अमेंडमेंट कौन कौन चाहता है यहाँ पे? अमेंडमेंट होना चाहिए और हटनी नहीं चाहिए वो।
नहीं, हटनी नहीं चाहिए।
हटनी नहीं चाहिए या चाहिए? नहीं चाहिए,
हटनी नहीं चाहिए।
हटनी नहीं चाहिए, मतलब हमारे पास रिजर्वेशन रहना चाहिए, उसमें अमेंडमेंट होना चाहिए। क्यों लगता है आपको ऐसा?
Ma'am ma'am Harshita Rajawat.
Good name.
Ma'am reservation होना चाहिए क्योंकि हमने उसे एक बेनिफिट के लिए, क्योंकि हम चाहते हैं कि जो अगर हम देखा जाए तो आज भी मतलब कास्ट बेस पे कहीं ना कहीं हम जज कर ही लेते हैं किसी ना किसी को, तो हमें क्या करना है उनको इक्वली रखने के लिए रिजर्वेशन होना चाहिए, बट जो रिजर्वेशन है उसमें अमेंडमेंट होना चाहिए कि मतलब जो रिजर्वेशन हमने जैसे ट्वेंटी सेवन परसेंट ओ को देते हैं तो थोड़ा कम कर देना चाहिए क्योंकि हमें थोड़े कैपेबल पीपल्स भी चाहिए। ऐसा नहीं है वो लोग कैपेबल नहीं है, बट उनको भी इक्वली मतलब वो राइज करें, पीछे ना रह जाएं वो लोग, क्योंकि हम आज भी वो लोग मतलब इक्वल है नहीं, चाहे हम कह दें कितना भी।
Exactly. अच्छा, कितने लोग इनकी बातों से सहमत करते हैं? नहीं करते हो? सहमत नहीं करते हैं? हैं कौन कौन नहीं है?
Why sir?
जी, मेरे ख्याल से कि रिज़र्वेशन जब लाया गया था, ये जो नीति रिज़र्वेशन की लाई गई थी भारत में, तब भारत आज़ादी हुआ था उस टाइम, तो अंबेडकर जी लाए थे। उसमें क्या है कि ये इसलिए लाए थे कि जो नीची कास्ट जो थी उस टाइम बहुत अनडेवलप्ड थी। पहले कास्ट का बहुत ज़्यादा वही लोग करते थे कि नहीं इन लोग नीचे लोग हैं, नीचे लोग हैं, इनको डेवलप नहीं होते थे। लेकिन अब रिजर्वेशन आने के बाद उस समय अब सत्तर साल हो गए हैं रिजर्वेशन को। अब मेरे ख्याल से जो नीची कास्ट में वो भी काफ़ी ज़्यादा डेवलप कर चुकी है, तो अब रिजर्वेशन की ज़रूरत नहीं है भारत में।
आई थिंक बहुत साल हो गए हैं अब और एक लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए लगाया गया था, अगर हम हिस्ट्री पे थोड़ा ध्यान दें तो। और अब इसका मिसयूज़ ज़्यादा होने लगा है प्रॉपर यूज़ की जगह। मैं ये नहीं कहूँगी कि लोअर कास्ट अच्छी तरीके से डेवलप हो गई है, जो अभी भी अंडर डेवलप्ड हैं उन्हें इनका फ़ायदा नहीं मिलता और जो एक्चुअली में डेवलप्ड है वो इसका मिसयूज़ कर रहे हैं, तो इसे अब हटा देना चाहिए।
अच्छा, पॉलिटिकल पार्टी में जो भी हमारा लीडर होता है तो आप उसके अंदर क्या-क्या चेंजेस चाहते
Ma'am, recently when I was travelling तो आई मेट अ गर्ल जो मेवाड़ से थी एंड she told me कि वहाँ पर चाइल्ड मैरिज होती है। मतलब मैंने सुना child marriage, but when I heard the age, she was, she said कि उनकी शादी पाँच साल में हुई थी and she also had shown me some photos जिसमें uh, अभी भी वहाँ बच्चों की शादी पाँच साल छः साल की एज में हो रही है and all that caste system and the dowry system, everything is going on. तो मैं चाहूँगी कि लीडर्स जो भी हों, they should more be focused on the ground things. मतलब आप गद्दी पे बैठ कर you just dealing everythings, वो नहीं होना चाहिए। एक बार ग्राउंड में उतर के जाके देखना चाहिए एक्चुअल में चल क्या रहा है। जस्ट बड़े बड़े स्टेट्स का, बड़े बड़े डिस्ट्रिक्ट्स का देखकर you should not make the opinion. मतलब छोटे छोटे लोग भी बहुत सारे हैं जिनको चाहिए वो development, and I really felt that that day कि नहीं, nothing is changed in that manner.
I have a different change that I want to ask for. Uh, as somebody who has her roots from the North India and has been brought up in the South India, I feel like the language barrier is a huge gap between two parts of the country. And I really would like if the leaders conveyed the fact that both the parts of the country are equally important and give importance to every language in the country, not just one. Because we want to feel included, we want to feel integrated as a part of a country.
इक्वलिटी हमें चाहिए।
जब हम इक्वलिटी की बात करते हैं तो हम इंग्लिश में बात करते हैं, आप तमिल में बात कर लो मैं खुश हूँ, आप हिंदी में बात कर लो, मराठी, जिस देश के पास 300 भाषाएं हैं वो एक भाषा को पकड़ के चल रही है।
सॉरी सर, मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ। यहाँ पे 300 भाषाएं किस किस को आती है?
आती है मैम, 3 भाषाएं तो आती है, एक मदर
हिंदी, इंग्लिश।
Hindi नहीं आती सबको.
टंग।
That's the problem. Welcome to South India.
ma'am आप
Nobody understands Hindi there.
Exactly.
Everybody is forced to learn Hindi there, which is not right.
मैं ये नहीं कहता हूँ कि आप, अ, हिंदी को नहीं सीखो या फिर तमिल, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जो बच्चे जिस कॉलेज में इंग्लिश सिखाया जा रहा है वहाँ हिंदी भी सीखे बच्चे और तमिल भी सीखे। हमारे पुरखों ने सबसे पहले हिंदी के लिए आंदोलन चलाई थी, तो हम तो अपील कर रहे हैं मैम, आज से नहीं कर रहे हैं।
हिंदी होनी चाहिए, बट देखा जाए तो इंग्लिश एक कॉमन लैंग्वेज हो गई सारे स्टेट्स के लिए, क्योंकि अब जैसे केरला से मेरी एक फ्रेंड है तो उसको लिटरली हिंदी नहीं आती है और वो ज़रूरी नहीं है वो सीखे हिंदी, उस इंग्लिश इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम कहीं पे भी जॉब लेने जाते हैं। आज कहीं पे भी आप भी अगर जॉब लेने गए होंगे तो सबसे पहले आपकी इंग्लिश पूछी गई होगी।
एक्चुअली मैं मेरे ख्याल से वही है कि इंग्लिश का इंपॉर्टेंस अभी इसलिए बढ़ रहा है because एक तरीके से देखा जाए पूरी दुनिया भी इंग्लिश बोलती है। हम इसलिए इंग्लिश नहीं बोलते because वो उससे हमारा स्टैंडर्ड बढ़ता है, बट मेरे ख्याल से इंग्लिश हमें इसलिए सीखनी चाहिए और बोलनी चाहिए क्योंकि हम दुनिया के साथ बढ़ते हैं। दुनिया जो है अभी बहुत आगे चल रही है, टेक्नोलॉजिकली एडवांस हो रही है। अब सिर्फ गवर्नमेंट्स रॉकेट्स लॉन्च नहीं कर रहे, प्राइवेट कंपनीज तक लॉन्च कर रही है, स्पेस एक्स हो गई, ये हो गए। और अब आप देखेंगे कि उधर, उधर तक जो है इंडियंस काम करने जा रहे हैं, भारत के लोग उधर काम करने जा रहे हैं। गूगल का सीईओ एक भारत का आदमी है, British Prime minister आप देखिए, बाहर के देश का प्राइम मिनिस्टर एक भारतीय आदमी है।
That's a proud feeling for our Indians.
तो इसलिए वही है कि हम एक तरीके से ग्लोबलाइजेशन की तरफ बढ़ते हैं, हम एक बाहरी दुनिया की तरफ भी बढ़ते हैं, जिससे हम अपने आप को और प्रूव कर पाते हैं एज केपेबल इंडियंस।
मैम मेरे कुछ बैचमेट्स हैं जो तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं और जब हमने उनसे बात करी थी कि वो यहाँ पर क्यों आए तो उनका मेन मोटिव ये था कि उनको हिंदी सीखनी है, उनको यहाँ पे लोगों से मिलना है। बट फिर हमने बोला कि उनको एम्प्लॉयमेंट वहाँ पर इस अकॉर्डिंग मिलेगा। हमने उनको कहा कि तुम्हें हिंदी नहीं आती, तुमने स्कूल में नहीं सीखी, तो उनका मेन चीज़ ये था कि उन लोगों को स्कूल में नहीं सिखाते, उनको बोलते कि हिंदी चूज़ मत करो, तमिल चूज़ करो, क्योंकि if you want job in Tamil Nadu itself तो तुम्हें तमिल ही लैंग्वेज होनी चाहिए। और जिन लोगों का सब्जेक्ट अगर उन लोगों की लैंग्वेज सब्जेक्ट जो रहता है वो अगर तमिल नहीं है तो उनको वहाँ पे जॉब नहीं मिलेगा। जैसे अगर हम लोग अगर अभी जाएंगे और तमिलनाडु की जो गवर्नमेंट में अगर हम लोग को जॉब चाहिए तो हम लोगों को नहीं मिलेगी क्योंकि हम लोगों ने तमिल नहीं सीखी है।
Tamilian है नहीं यार। तो सबसे पहले रिजर्वेशन और ये सब बातें तो बहुत दूर की हैं, हमने बहुत बड़े बड़े वादे कर लिए और हम चाहते हैं कि वो चेंजेस हो जाए। पहले तो हमारा लैंग्वेज का सिस्टम ये जो चलता आ रहा है कि हर इंसान को हर भाषा नहीं आती है। दो लैंग्वेज हमेशा से रहनी चाहिए जो हर इंसान को, हर नागरिक को भारत की आनी चाहिए, और वो आप सब जानते हैं कि वो हिंदी और इंग्लिश ही रही है। आप सबको कई कुछ को इंग्लिश आती होगी तो कुछ को हिंदी आती होगी, ये दोनों किसी को समझ नहीं आती है। कोई ऐसा यहाँ पे? तभी आप मेरी बात समझ के जवाब दे पा रहे हैं। <laughs> ठीक है, तो मेरा भी एक पर्सनल एक्सपीरियंस रहा था कि मैंने मेरी ग्रेजुएशन नॉर्थ इंडिया से, चंडीगढ़ से करी थी। मुझे वहाँ पे पंजाबी नहीं आती थी, ठीक है, मेरे साथ भी लैंग्वेज बैरियर। तो मेरी भी यही डिमांड है, I agree with you all guys कि हमारी एक दो लैंग्वेजेस ज़रूर होनी चाहिए, हिंदी और इंग्लिश की हर सिटीज़न को आनी चाहिए। कंपलसरी नहीं हो सकता क्योंकि जो पुराने बुजुर्ग लोग हैं वो नहीं इन चीज़ को अमेंड कर पाएंगे।
बट why हमारे देश में कितने लोग हिंदी इंग्लिश बोलते हैं?
ठीक है,
आप चले जाइए, मैं मैं बिहार, पंजाब, राजस्थान की भी बात कर रहा हूँ और मैं तमिलनाडु और केरल की भी बात कर रहा हूँ। वहाँ मैक्सिमम लोग मिल जाएंगे जिन्हें तमिल आती है, जिन्हें मलयालम आती है।
नॉर्थ में तमिल आती है?
नहीं, नॉर्थ की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, दोनों स्टेट की बात कर रहा हूँ मैं।
हाँ, पंजाब you said ना, पंजाब।
नहीं, पंजाब नहीं, मैं बोला था, मैं कंपेयर कर रहा था मैं एक।
Okay, sorry, my bad.
तो और राजस्थान में चले जाओ तो लोगों की हिंदी आती है, बट बहुत सारे लोग हैं बहुत सारे लोग हैं जिनको इन दोनों भाषाएं नहीं आती है। मैं चाहता हूँ वाई इंग्लिश, ठीक है, मैं सीखने को तैयार हूँ।
अच्छा, आपकी एक ही मांग है कि हिंदी होनी चाहिए।
नहीं, मेरी एक नहीं, नहीं, नो नो, आप मेरे क्वेश्चन को गलत कर रहे हो मैम। मैं ये कह रहा हूँ कि हिंदी माँ है, उर्दू, तमिल मौसी है, मैं सीखूंगा उनको, मैं जानना चाहता हूँ उनको, वो भी जाने हिंदी को। मैं हर भाषा, मैं कहता हूँ आप मैथिली के लिटरेचर पढ़िए, आप तमिल, आप हर लिटरेचर को पढ़िए, हर भाषा को जानिए, पर हम इंग्लिश के पीछे क्यों पागल हुए जा रहे हैं? चाइना तो नहीं इंग्लिश पढ़ाती है अपने बच्चों को।
There has to be one mode of communication that the glo- that is globally accepted. If you're not in India, if you're in a different country, which language do you think you'll converse in?
अरे इंग्लिश सीख लो, इंग्लिश सीख लो, ठीक है, मगर हम इंग्लिश के पीछे मरे क्यों जा रहे हैं?
या तो देखिए एक इंसान के साथ जो स्पष्ट हिंदी में आपसे वार्ता करेगा पर हस्ताक्षर अंग्रेजी में कर देगा।
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली।
ये एक लोगों के अंदर अंतर्मन का भ्रम है। अगर आपको मान लीजिए अंग्रेजी भाषा खुद में लानी है, अंग्रेजी भाषा पे आपको महारत हासिल करनी है, या हिंदी जो साहित्य अगर उसके ऊपर व्याकरण पे आपको महारत हासिल करनी है, तो सर्वप्रथम आपको खुद के अंदर उस चीज़ को बनाना पड़ेगा। आप एक तमिलियन हैं, ठीक है, पर आप अगर सबके सामने आप अपने तमिलियन का कल्चर फॉलो नहीं कर पा रहे हैं, आप अपने घर वालों से तमिलियन में बात नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर क्या ही मतलब आपको अपनी भाषा प्रमोट करने का। मैं आज भी जो अपनी माता श्री, अपने पिताश्री, उनको अपनी लोकल लैंग्वेज में बात करता हूँ। अपने अपने राजस्थान में जितने लोग हैं सब अपने मारवाड़ी में ही बात करते हैं। तो बिल <laughs> अरे क्या बात है,
हमें एक कनेक्टिविटी फील होती है। Are you agree with that?
बिल्कुल, इस कनेक्टिव, अब तो बाहर वाले कौन होते हैं जो इस भाषा से हमको कनेक्टिविटी फील होती है, जो भाषा मेरा अपना है, जिस भाषा में सबसे पहली बार मेरी माँ ने मुझे बुलाया, तो उस भाषा को मैं कैसे छोड़ सकता हूँ? पूरा देश भी कैसे छोड़ सकता है? जिसकी जो भाषा है उसको उस भाषा में रहने दिया जाए। इंडिया की one of the oldest language से, जैसे प्राकृत, हिंदी, संस्कृत, वैसे तमिल भी है, मलयाली भी है। तो अगर हमको इन लैंग्वेज में से कुछ अच्छा सीखने को मिल जाए, इनके कल्चर में से कुछ अच्छा सीखने मिल जाए, तो क्या गनीमत है।
ठीक है, तो आप लोग घोषणा पत्र जो होता है, जो सीएम लेता है अपना प्लेज, उसके अंदर कौन कौन से अमेंडमेंट्स चाहते हैं, कौन कौन से बदलाव चाहते हैं? Being a youth.
Being a youth, uh, firstly, I want my nation to overcome the developing uh, side. Like India is a developing country, so I expect from my government that India becomes a developed country as soon as possible, because people tend to move out from India due to some reasons, and development is one of those reasons. So I would like my co- my country to become a developing, a developed country. And um, we would like amendments in education system definitely. Then uh, <clears throat> if we talk about language, then I think that English is one language which connects our our country, uh, yeah, with other countries as well.
Our country with other countries.
So if there is a, a connection which other which we develop with other countries, then it is well and good. Otherwise, if we promote Indian culture, then it is more good, because we tend to globalize what we have within us.
अपन को इतना प्रोग्रेस करना है कि ये जो कंट्री है आगे जाके डेवलप हो जाए, एकदम डेवलप्ड कंट्री जो अभी नेशंस है यू एस ए, अमेरिका, उनकी एक कैटेगरी में आ जाए, अपनी जीडीपी इंक्रीज़ हो जाए, अपने जो ट्रेन सिस्टम्स हैं वो एकदम परफेक्ट हो जाए, अपनी रोड्स जो भी है वो परफेक्ट हो जाए। एजुकेशन सिस्टम में इतना लैक चल रहा है अभी, अब दिल्ली को देख लीजिए या फिर राजस्थान में भी बहुत सारी जगह अभी भी एजुकेशन नहीं है, वहाँ पर भी चाइल्ड मैरिज चल रही है। और जो नीचे टीयर टू टीयर थ्री सिटीज़ है वहाँ पर अभी भी लेडीज़ को डोमेस्टिक वायलेंस के ऊपर वो अपना आवाज़ नहीं उठा पा रही है, तो उनको उस बारे में अवेयर करना, ये सब मैं चाहता हूँ कि ये सब अमेंडमेंट्स हो।
करप्शन कम होना चाहिए सबसे पहली बात तो, और फिर सेकेंडली मतलब जैसे कहीं पर भी देख लेते हैं कि अभी भी उन्होंने भी कहा कि जैसे डोमेस्टिक वायलेंस होता है, तो अगर कोई औरत अगर जाकर अगर, क्योंकि मैम मैंने खुद ने भी देखा है बहुत सारे अ, लोगों को, जिन औरतों को उनके हस्बैंड्स जिनको घर पे मारते हैं डॉरी के लिए वगैरह, तो मैम वो लोग जब औरतें जब अपने पुलिस स्टेशन जब जाती घर से भाग के, और पुलिस स्टेशन में जाके उनके हस्बैंड्स आ जाते हैं और फिर बोल देते हैं कि ये तो इतनी बड़ी फैमिली से है, तो फिर उनको छोड़ देते हैं और फिर उनके हस्बैंड को भी कुछ नहीं होता है और फिर वापस से डोमेस्टिक वायलेंस वापस से रिपीट।
कितने लोगों को लगता है कि जो हमारी Politics है वो सोशल मीडिया से इन्फ्लुएंस्ड है? लगता है आप लोगों को? क्यों?
अ, आजकल के अपन ने देखा है कि सोशल मीडिया कितना स्ट्रांग हो गया है। इवन केवल Politics नहीं, यूथ नहीं, सोशल मीडिया सबको इन्फ्लुएंस कर रहा है और ऑनगोइंग ट्रेंड्स पे हर कोई आना चाहता है ऑफ कोर्स। तो अ, अपनी पब्लिसिटी के लिए लोग ज़्यादा काम कर रहे हैं। Politics में ऐसा हो गया है कि वेलफेयर के लिए आप ज़्यादा काम नहीं करो, आप पब्लिसिटी के लिए काम करो, for your name, for your fame, पैसा आएगा इसीलिए। तो अ, उसके ऊपर ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है और जो रियल इश्यूज़ हैं उनको नेग्लेक्ट करके जो फालतू के इश्यूज़ हैं कई बार उन पे भी अ, ध्यान दिया जाता है। I don't know why.
ठीक है, आपको लगता है कि हमारा जो Politics है वो सोशल मीडिया से इन्फ्लुएंस्ड है?
फॉर एग्जांपल अभी के मैं दो रीसेंट एग्जांपल्स दूँ तो पहला एग्जांपल बिग बॉस जीता था एलविश यादव ने, और जो सीएम था उन्होंने अप्रिसिएशन के लिए एलविश यादव को बुलाया था और पूरा एकदम बिग मीटअप प्लान किया था। जो इतने सारे गोल्ड मेडलिस्ट और जो सिल्वर मेडलिस्ट होते हैं हरियाणा के, उनको तो इतना अप्रिसिएशन मिलता नहीं है। और सेकेंडली अंकित बयानपुरी जो जो कि काफ़ी इन्फ्लुएंस कर रहे थे अपने यूथ को, और मोदी जी उनसे स्पेशली मिलने आए थे, उनसे मीटअप करने। तो ये शो करता है कि सोशल मीडिया कितना इन्फ्लुएंस कर रहा है Politics को।
जब वेस्ट बंगाल में इलेक्शन हुआ था, ममता जी दी और प्रधानमंत्री के जी बीच में बहुत बड़ी टकरार हुई थी, तो एक नड्डा जी की बहुत इंपॉर्टेंट एक कोट था कि हम हैं ये बंगाल की जनता और यहाँ विकास का कार्य हो रहा है। तो आजकल हम देखते हैं कि जितने भी पॉलिटिशियंस हैं वो ज़्यादातर जो मीम्स है उसके ऊपर फोकस करते हैं कि ऐसे कुछ मीम्स उनके ऊपर आ, बोल दिए जाएं, आ, उनके साथ मीम्स के थ्रू अगर बात की जाए तो लोगों को चीज़ें बहुत जल्दी समझ में आती है। क्योंकि हमारा जो यूथ है वो दिन भर में सुबह उठेगा, पुराने समय में हुआ करता था कि भोर उठो माता पिता शीश नवाओ, आज उठता है कि भोर उठो फ़ोन खोलो, लॉक पे लॉ लॉक पे अपना अंगूठा नवाओ और एक स्क्रॉल करो आपको सामने आएगा भूपेंद्र जोगी, मैंने खट्टी टॉफ़ी खाई है।
इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप चला के अपडेट दे दो।
<laughs> ठीक है, तो सरकार भी चाहती है कि अगर देखिए मेरे दो जोक बोलने की वजह से सारा ऑडियंस एंगेज हो गया, तो गवर्नमेंट भी यही चाहेगी, जो पॉलिटिशियन भी यही चाहेंगे।
ठीक है ठीक है, आपकी बात बहुत इम्प्रेसिव है। आपको पॉलिटिशियन बना दिया जाए तो आप अपनी स्पीच कैसे यूथ तक कन्वे करेंगे?
आ, अगर मुझे पॉलिटिशियन बना दिया जाए तो मैं सबसे पहले आ,
आपकी पॉलिटिकल स्पीच क्या होगी? वन टू स्टार्ट करते हैं वहीं से।
<laughs> मेरी पॉलिटिकल स्पीच होगी कि आ, जैसे कि मुझे फ़िलहाल के जो देश के प्रधान हैं उनकी ये बात बहुत अच्छी लगती है कि जब जब वो बात करना शुरू करते हैं तो लोगों को भाई और बहनों बोल के डिनोट करते हैं। मेरी पॉलिटिकल स्पीच के अंदर कुछ अहम मुद्दे होंगे जिसके ऊपर मैं लोगों से कनेक्ट करना चाहूँगा। मैं जितना युवाओं को देखता हूँ आजकल के जो नई जनरेशन है, आ, इन ये लोग असल ज़िंदगी में नहा के नहीं आते हैं पर उनको हाइजीन से बहुत फ़र्क पड़ता है। तो मैं <laughs> नहीं, ये सत्य बात है, मैं झूठ नहीं बोल सकता। आ, क्या
सर्दियाँ आ रही है और सबका नहाना बंद होने वाला है। <laughs>
तो तो मैं सबसे पहले लोगों से यही चाहूँगा कि लोगों से बताऊँगा कि भैया जितने भी आपके आसपास के पब्लिक एरियाज़ हैं उसको क्लीन रखें, क्लीन रखने का पूरा प्रयास किया जाएगा। फॉर एग्जांपल आप जयपुर जो राजस्थान की राजधानी, आप उसको देखिए, ये राजस्थान की राजधानी होने के बावजूद अगर आप सिंधी कैंप में जाते हैं तो आप आसपास देखिए कितना कचरा फैला हुआ है। क्या ये एक राजधानी ऐसी होनी चाहिए किसी राज्य की?
अगर हम यूथ को ही बोल दिया जाए ना कि, कि रैपर उठा के हमको मैम ने बोल दिया कि, कि रैपर उठा के आप डस्टबिन में डाल दो, सब जने वहाँ से अगर पांच जने खड़े होंगे ना सब जने इधर उधर हो जाएंगे। क्यों होता है? हम तो यूथ है, जो हमारी डिमांड हम क्लीनलीनेस की कर सकते हैं, हम वो शुरुआत खुद से क्यों नहीं करते हैं?
There's no work big or small, it's just equal. अगर हमें वो सिखाया जाए, जैसे कि काफ़ी सारे बच्चे हैं, even me, if I find a wrapper outside that's close to the dustbin, I pick it up and I put it in the dustbin because I was taught that cleanliness is
अच्छा, ऑनेस्टली बताइएगा आप लोग कितना करते हैं कि जो उन्होंने बोला है कि अगर आपको आपके पास रैपर दिखता है, गंदगी दिखती है तो आप लोग सफाई करना शुरू कर देते हैं। सब लोग फेक प्रॉमिसेस नहीं होने चाहिए, सरकार अभी बनी नहीं है, बनने वाली है, पच्चीस के बाद देखेंगे, तीन तारीख के बाद। ठीक है, दैट्स द गुड थिंग कि आप अपनी सिटी को क्लीन रखना चाहते हैं and that's nice.
Like she said कि फॉरेन कंट्रीज़ में एक्चुअली इस चीज़ की वैल्यू होती है कि जो क्लीन के लिए वर्कर्स होते हैं, बट इंडिया में नहीं होती है। इसको एक्चुअली में बहुत छोटा काम देखा देखा जाता है और अपन देखें तो अभी भी इन चीज़ों में इक्वालिटी नहीं है। हमें एक्चुअली बचपन से प्री स्कूल से सिखाया जाना चाहिए और ऐसा नहीं है कि केवल स्कूल्स में सिखाना चाहिए, इवन हम हमारे घर से भी काफ़ी इन्फ्लुएंस होता है। अगर वो लोग हमें सिखाएंगे इस चीज़ पे वर्क करना, so we will definitely work on it.
Ground level पे एक बार उतर के देखो, इससे भी ज़्यादा बड़े इश्यूज और पहले उन्हें ठीक करना शुरू करो, देन आप बड़े इश्यूज की बात।
आप कौन से अपने मुद्दे जो हैं वो ठीक करवाना चाहती है जो आपके हिसाब से ठीक नहीं है?
मैम अगर मैं बात करूँ, जैसे अगर अभी हम क्लीनलीनेस के ऊपर बात कर रहे थे तो ये कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है। अगर हम अपने ग्राउंड लेवल पे भी या सब कोई भी करना स्टार्ट करे तो ये इतने बड़े इशू की बात नहीं है। तो और भी जैसे मैंने एम्प्लॉयमेंट का भी पॉइंट बोला था कि आप एक बार उतर के देखो, फॉर एग्जांपल जेंडर इक्वालिटी भी है कि आप बड़े-बड़े उस पर तो फेमिनिज्म का वो करो, लेकिन अभी भी बहुत सारे विलेजेस हैं जहाँ अभी भी गलत होता है उनके साथ, तो एक बार वहाँ जाके देखो and then you will get to know कि what exactly is gender inequality.
College में भी लोगों को प्रोजेक्ट्स मिले थे, असाइनमेंट्स मिले थे, जिसमें मैंने रिप्रेजेंट किया था L G B T Q community पर। सो मैम मैंने देखा कि सब जगह पे सिर्फ यही बोल रहे होते कि मेल, मेल को आगे बढ़ता है, कोई बोलता है फेमिनिज्म में फीमेल,
अभी सुप्रीम कोर्ट ने भी इस पर कुछ अपनी बात रखी थी, अगर आप लोगों ने सुना होगा तो। Yes.
तो मैम, अ, मैंने फेमिनिज्म के लिए सब लोग बोल रहे होते हैं, लेकिन L G B T Q community के लिए कोई नहीं बोल रहा होता है। और फिर मैम ऐसा हो जाता है कि, अ, उन लोगों का मजाक उड़ाया जाता है, उन लोगों को इक्वालिटी नहीं मिलती है। और फिर इक्वालिटी के लिए जब लड़कियां जब बोल रही होती है तो लड़कियों की एक बार सुन लेते हैं, लेकिन उन लोगों की कोई भी नहीं सुन रहा होता है। जैसे दूसरी कंट्रीज़ में मैम प्रोटेस्ट होते हैं, अगर इंडिया में प्रोटेस्ट भी होने लग जाएंगे तो भी उन लोगों का मजाक उड़ाया जाता है और उन लोगों को सिर्फ इतना बोलते हैं कि वो लोग सिर्फ सब कुछ पैसों के लिए कर रहे हैं, तो वैसा भी नहीं होना चाहिए।
मेरा आप सभी से एक क्वेश्चन है कि आप लोग कितने लोग फेक न्यूज़ को मानते हैं भाई ये सच्ची न्यूज़ है? कॉलेज की तरफ से लेटर आ गया भाई एक हफ्ते की छुट्टी है, भले वो फेक क्यों ना, आप सब लोग उसको मान लेंगे हाँ भाई बात सच्ची है। और वो अगर पता भी चल गया ना फेक है, मैम हमारे पास तो लेटर आया था, हम तो एग्री करते हैं इससे। तो आप लोग कैसे पता करते हैं कि ये न्यूज़ फेक न्यूज़ है? Politics में तो बहुत ज़्यादा होता है।
हमारा Amity है, जहाँ पर वेबसाइट है इसकी अमेज़ोन, उस पर नोटिस आ जाते हैं। ये आपको अगर ऑथेंटिक साइट्स हो उससे पता पड़े तो आपको पता चलेगा कि ये सही है या गलत है। आप किसी भी एरे एरे गेरे से पूछ लो कि हाँ ये छुट्टी दे रहा है, छः दिन की छुट्टी है, तो मान लो तो आपकी गलती है वो। अब ऑथेंटिक सोर्सेज होने चाहिए अगर आपको पता करना है तो।
अच्छा, कोई ऑथेंटिक सोर्स ऑफ पॉलिटिकल जो भी न्यूज़ आती है उसके अंदर कैसे फाइंड आउट करते हैं?
फैक्ट चेकर है एक, जिसको हम जर्नलिज्म हमारे फील्ड में सिखाया जाता है कि फैक्ट चेकर से आप चेक कर सकते हैं कि सोर्सेज ऑथेंटिक है या नहीं है। और दूसरी चीज़ मैंने दो साल के अंदर सीखी है कि जितना भी आपका अगर कोई इशू आ रहा है, अगर इंसिडेंट पे आप कोई ओपिनियन देना चाहते हैं या कुछ एनालाइज देना चाहते हैं, तो सबसे पहले ना ना करते हुए भी आपको अड़तालीस घंटे तक उस चीज़ को विजुअलाइज करना चाहिए, उसको एनालाइज करना चाहिए।
अगर हमने अड़तालीस घंटे इंतज़ार कर दिया ना, सरकार बन के खड़ी हो जाएगी और हम तो पीछे रह जाएंगे सर।
नहीं मैम, पर अड़तालीस घंटे के बाद जो आपके पास रिजल्ट आएगा वो बनी हुई सरकार गिरा भी सकता है।
दैट्स गुड। मतलब हम युवा हैं तो हम ये मानते हैं कि हमें हमारी फेक न्यूज़ को नहीं मानना चाहिए, हमें उसकी ऑथेंटिक सोर्सेज को जानना चाहिए सबसे पहले। Are you guys agree with that? किसी को पता है कोई ऐसी चीज़ कि हम उससे अपना फेक न्यूज़ को पता करवा सकते हैं? फैक्ट चेकर। कितने लोग उसका इस्तेमाल करते हैं अपनी न्यूज़ चेकआउट करने के लिए?
सो, उसका क्या प्रोसेस रहता है, मतलब कैसे आप पता कर पाते हैं उस चीज़?
Ma'am, like uh, your broadcasting channel, uh, there are various channels as well which uh, do that fact check of any fake news. Like uh, there's a forum which just does one thing uh, uh, throughout the day. Uh, there's a broadcaster called as Alt News, which does is fact check of the fake news that surrounds the political scenario of India. If you submit any news, it will just fact check and uh, correct, uh, just like accumulate every uh, sources and uh, will check that news if it's correct or not.
आप लोग इस जो भी हो रहा है इससे कि लग रहा है कि आपकी बात आगे तक पहुंच जाएगी? आपको हल्का हल्का फील हो रहा है कि मेरी बात है, मन हल्का हो गया, अब सरकार उसके ऊपर बात करेगी। ठीक है। वुमेन पार्टिसिपेशन Politics में क्या क्या चेंजेस ला सकता है और क्या क्या चैलेंजेस ला सकता है?
चेंजेस की बात करें तो फीमेल सिक्योरिटी पे ज़्यादा फोकस आएगा because वो रिलेटेबल हो जाएंगी चीज़ें। Female security in terms of ये नहीं कि हम स्ट्रीट लाइट्स लगा देंगे, ये कर देंगे। uh, राजस्थान में अभी भी सेपरेट फीमेल बसेस नहीं चलती, सो I think वो सारी चीज़ों का इम्प्लीमेंटेशन होगा।
अच्छा, तो फिर आपको क्या लगता है कि ऐसी कौन सी चीज़ है जो विमेन फेस करेगी, चैलेंज हो जाएगा उसके लिए? क्योंकि अगर हम एक किसी विलेज की नारी को लेके आएंगे, फीमेल को लेके आएंगे, तो उसके लिए बहुत बड़ा चैलेंज हो जाएगा, वो सोसाइटी फेस नहीं कर पाएगी।
विलेज की किसी वुमेन को सामने लेके आते हैं, फ्रंट फेस बनाते हैं, तो राजस्थान के अंदर ऐसी बात नहीं है कि सब मारवाड़ी, मेवाड़ी, हाड़ौती या शेखावाटी या अपनी भाषा बोलते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई मारवाड़, मारवाड़ रीजन से कोई विमेन आती है, तो अगर वो जयपुर के अंदर कुछ एक ऐसे एरिया के अंदर मान लीजिए उनको खड़ा कर दिया गया है, तो लैंग्वेज बैरियर एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस पर खड़ा करेगा। क्योंकि देखिए, कहने के लिए सब लोग बोलते हैं कि हम सबकी इज्जत करते हैं, पर अंदरूनी जानते हैं अरे यार तो मारवाड़ी बोल रही हो, मतलब इसको क्या ही आता होगा,
और वो कितनी पावरफुल है वो कोई नहीं जानता होगा।
हाँ कोई नहीं जानता होगा। तो वुमेन सबसे ज़्यादा लैंग्वेज का तो फेस करेगी, क्योंकि जो उसकी नेटिव लैंग्वेज है वो जाहिर सी बात है उसी में कन्वे करना चाहेगी, ठीक है। क्योंकि आ, माँ की एक आदत होती है कि उसके अंदर कितने भी आ, किसी फैमिली वाले के प्रति गुस्सा भरा हो, सासू जी ने डांट दिया हो या देवरानी जी ने डांट दिया हो, लेकिन वो अपने बच्चे को प्यार से ये बोले कि बेटा आजा खाना खा ले, तो जो उसका वो जो सॉफ्ट टोन है, जो उसका सॉफ्ट वर्ड है, वो वो मिस कभी नहीं करेगी। और शायद यही एक वजह है जो उसको आगे जिताने में भी काम करे।
मेजर चैलेंज जो कोई भी विमेन कैंडिडेट फेस करेगी वो होगा मेल ईगो, जो बहुत ज़्यादा होता है कि वो मुझसे आगे कैसे। तो this is one of the things जो मुझे लगती है। And but on the contrary women जितनी मल्टीटास्किंग है मेल नहीं हो सकते, और ये फैक्ट है, कोई माने या नहीं माने, बट I believe कि they can carry on task so nicely और सब काम एक साथ कर सकते हैं।
अच्छा, तो एक चीज़ यहाँ पे सब लोग एग्री करें कि विमेन चेंज भी ला सकती है सोसाइटी के अंदर, मेल हो चाहे फीमेल हो, सब जनों ने इस बात पे एग्री किया था, ठीक है। तो अब चेंजेस तो सबको पता है कि ये कर देगी, फी, फीमेल सिक्योरिटी की बात आ जाएगी, चैलेंजेस क्या क्या हैं, वन वन चैलेंजेस कौन कौन बताना चाहेगा?
अगर कोई औरत पॉलिटिशियन बनेगी तो there are chances that her opinions और हर Point of views might get suppressed from the male candidates, but in the in the end I would say that एक औरत ही औरत का दर्द समझ पाती है।
Uh, physical challenges, because uh, women as compared to men are physically slightly weak, I would like to say, because our bodies are built in a different way and their bodies are built in different ways. But I would expect them to respect that, because you can't ask a fish to climb a tree and expect her to actually do it. You have to judge her on her capabilities and not expect her to be equal to a man with respect to what he's equal, what he's good at.
Challenges की बात करें तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। चैलेंजेस तो थोड़ा अलग है कि हम जैसे कि अगर आज गांव से, विलेज से अगर हम लोग लेके आते हैं वुमेन को, तो कहीं ना कहीं आपको लगता नहीं कि वो इन्फ्लुएंस होगी अपने हस्बैंड से या फैमिली मेम्बर से, तो जो भी वो रोल प्ले करना चाहेगी तो एक फैमिली पर्सन होने के कारण वो जो डिसीज़न लेगी ना थोड़ा सोचेगी, और जो डिसीज़न है हो सकता है कि उसको ओवर पावर किया जाए बाय his husband.
कि राजस्थान में मेल डोमिनेंस काफ़ी ज़्यादा है, तो देखा जाए तो अगर एक विमेन इलेक्शंस में या फिर Politics में उतरती है तो कहीं ना कहीं ये भी होता है कि जो उसकी बैकबोन है, एक विमेन की बैकबोन है, वो कहीं ना कहीं एक that's a man. So there can be chances that a woman's thoughts can be a manipulation of a man's words. तो अगर कोई आदमी अपनी बात कोई पहुंचाना चाहता है तो वो they can target women कि विमेन के थ्रू अगर वो बात पहुंचाएं तो उनको पॉलिटिकल पावर मिले। तो ये चैलेंज काफ़ी ज़्यादा विमेन फेस कर सकती हैं। पॉलिटिकल सिनेरियो में अगर चेंजेस लाने हैं तो वुमेन क्या चेंज ला सकती है, तो जैसे कि Rajasthan is famous for child marriages, so women a woman who has been through it knows that it is wrong, so she can express her views and opinions regarding that.
हमारी सोसाइटी पेट्रियार्कल सोसाइटी है, तो अगर एक विमेन को पावर मिल भी जाता है तो उसके हर डिसीजन को क्वेश्चन किया जाएगा by other politicians. And also history में देखें तो रज़िया सुल्तान को जब गद्दी मिली थी तो उन्हें भी बहुत बार क्वेश्चन किया गया था and she eventually had to step down.
अगर किसी वुमेन को अपन सत्ता में लाते हैं तो मैम वो राइट टू फ्रीडम दे सकती है, राइट टू लाइफ दे सकती है, राइट टू राइट टू एजुकेशन दे सकती है, राइट टू मैरिज दे सकती है मैम।
क्योंकि एक माँ हमको दे देती है।
और मैम अगर हम देखें कि वो विमेन अगर सत्ता में आती है तो उसके क्वेश्चंस, तो मैम उसका लाइव एग्जांपल तो मैम हमारे द्रौपदी मुर्मू थे मैम, प्रेसिडेंट उनको बनाया गया, तो उनके कितने सारे क्वेश्चंस उठे गए उनके ऊपर, कितनी सारी बातें करी गई, लेकिन मैम एट दी एंड उनको बनाया और अच्छा काम करके गए मैम।
Thank you so much guys. तो आज हम आए थे Amity University जयपुर के अंदर। हमने यहाँ पे स्टूडेंट से जाना, युवाओं से जाना कि उनका क्या कहना है सरकार के लिए जो, और ये सब लोग, सभी लोग आई गेस कि सभी लोग बहुत एक्साइटेड है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर के लिए अपना फर्स्ट वोट कास्ट करेंगे। मैं मनिका जैन, वीडियो जर्नलिस्ट दीपक शर्मा के साथ punjab kesari राजस्थान।